नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 28 जनवरी 2024 रविवार का दिन है। माघ माह के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि और नक्षत्र है मघा। शोभन नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बारह से दोपहर बारह पचपन तक। राहु काल का समय है शाम चार बजे से शाम पाँच तीस तक। राहु काल के समय में कोई भी नया और शुभ कार्य ना करें, विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। वृषभ राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बढ़िया है। मनोरंजन में व्यस्तता बनी रहेगी और आज इंजीनियरिंग और कंप्यूटर की पढ़ाई कर रहे विद्यार्थियों के लिए दिन ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है, क्योंकि जितना मेहनत करेंगे आगे चलकर आपको उतना ही लाभ होगा। परिणाम बढ़िया रहेंगे, वरना अनुकूल नहीं रहेंगे, इसलिए अभी से मेहनत करना शुरू कर दें। अब देखिए, आज स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और निर्धन को कुछ दान जरूर कर दीजिएगा। वैसे तो आज अचानक से धन प्राप्ति के योग हैं, आकस्मिक धन लाभ के योग हैं, दिन शानदार है, मित्रों का सपोर्ट मिलेगा, आपको किसी अच्छी कंपनी से नौकरी के अवसर मिल सकते हैं। हालांकि ज़िंदगी खुशियों से भरी है, आपका सारा काम मन मुताबिक ही बन रहा है और बच्चों के साथ खुशियों के पल बिताते हुए नजर आएंगे। अपनों के साथ आपके रिश्ते बढ़िया है। जो लोग इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं उनके लिए विशेष शुभ रहेगा आज का दिन। कार्यालय में अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा और कुल मिलाकर दिन चूंकि सुकून में चलेगा, लेकिन दूसरी तरफ देखिए आज जीवन साथी से चल रही जो भी अनबन है वो दूर होगा। किसी बात को लेकर कोई चिंता थी तो अब किसी परिजन की मदद से भी वो चिंता दूर होगी। लेन देन संबंधी मामलों में स्पष्टता बनाए रखें, पूरी लिखा पढ़ी करके ही किसी को उधार दे तो उत्तम है। किसी काम के आपके पूरा ना होने से थोड़ी समस्या है, लेकिन आपने किसी से कोई वादा किया है तो उसको जरूर पूरा करेंगे। जो लोग राजनीति से जुड़े हैं, बड़े नेताओं से मिलने के अवसर मिलेंगे। कोई प्रिय वस्तु भेंट स्वरूप भी प्राप्त हो सकती है जो आपकी प्रसन्नता का कारण बनेगा। तो प्रेम संबंध में मिठास बनी रहेगी, साथी के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा। करियर के मामलों में कुछ नई योजनाओं की बात करेंगे, सही पर समय पर सही निर्णय लेने के लिए तैयार रहें। हालांकि धन की स्थिति में सुधार होगा और योजना बनाकर निवेश करें तो विशेष लाभ भी होगा। आज नशा वगैरह बिल्कुल भी सेवन ना करें, ये आपके लिए अति आवश्यक है। और आज के दिन खासकर जो वृषभ वाले हैं, आत्मविश्वास बढ़ा हुआ है। पढ़ाई लिखाई में जो विद्यार्थी हैं, रुचि है, आपके लिए समय अनुकूल है। संपत्ति के रखरखाव पर थोड़े बहुत खर्चे होंगे। चिकित्सीय कार्यों में खर्च बढ़े हुए हैं आज, हालांकि किसी दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है। भाइयों के सहयोग से परिश्रम है थोड़ा, लेकिन परिश्रम से बाहर भी आप निकलेंगे, यानी कि भाइयों का सपोर्ट से बहुत सारे कार्य बनेंगे। संतान के स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। शुभ रंग गुलाबी भाग्य साथ निभाएगा करीब आज के दिन बहत्तर प्रतिशत और भाग्यांक रहेगा आठ। तो आज लव लाइफ तो उत्तम है, खूबसूरती से खुद को सराबोर महसूस करेंगे, लेकिन कहीं आप यात्रा कर रहे हैं, अपने सामान की सुरक्षा स्वयं कीजिएगा। आज स्वास्थ्य के मामलों में लापरवाही सही नहीं है, बाकी चीज़ें फिर भी आपके पक्ष में चलेंगी, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और हेल्दी डाइट भी लेना है, ठंड का मौसम है, होशियारी से। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे। लाइफ से मैच करो तो लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।